Hello guys, welcome back to our YouTube channel. तो इस वीडियो के अंदर हम डिस्कस करेंगे क्लास एट का maths NCERT chapter number 11 mensuration exercise 11.3 का क्वेश्चन नंबर 1। क्वेश्चन नंबर 1 है हमारे पास, there are two cuboidal boxes as shown in the adjoining figure. यहाँ पर आपको देखो दो क्यूबॉइडल बॉक्सेस नजर आ रहे होंगे, है ना। तो जैसा कि क्वेश्चन कह रहा है कि दो क्यूबॉइडल बॉक्सेस आपके पास में है, फिगर के अंदर आपको दिख रहा होगा। Which box requires the lesser amount of material to make, है ना, किस बॉक्स में कम मटेरियल की आपको ज़रूरत है ये आपको बताना है। मतलब इस बॉक्स को अगर हम बनाते हैं तो इसके अंदर कितना मटेरियल लगता है और इस बॉक्स को हम अगर बनाते हैं तो इसमें कितना मटेरियल लगता है, ये आपको बताना है कि किसके अंदर आपका लेसर मटेरियल लगेगा, कम मटेरियल लगेगा। क्लियर है, ये आपको बताना है। तो कम मटेरियल के लिए आप क्या करोगे, सबसे पहले क्या करना होगा आपको, जैसे कि यहाँ पर मेजरमेंट दिया हुआ है इस क्यूबॉइडल बॉक्सेस का, 60 सेंटीमीटर लेंथ है। ठीक है, मैं आपको सबसे पहले बता देता हूँ, अगर ये जैसे क्यूबॉइडल है तो यहाँ पर ये वाली जो लेंथ होती है इसको हम बोलते हैं लेंथ, इस वाली को हम बोलते हैं, ये होती है हमारी ब्रेड्थ और ये होती है हमारी परपेंडिकुलर, मींस ये होगी हमारी हाइट। क्लियर है। सिमिलरली यहाँ पर देखो, अगर हम इस वाले फिगर को देख पा रहे हैं तो यहाँ पर तो देखो लेंथ 60 सेंटीमीटर है, ब्रेड्थ हमारी 40 मीटर, 40 सेंटीमीटर है एंड हाइट हमारी 50 सेंटीमीटर है। क्लियर है। तो एल बी और एच, एल बी और एच मींस लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट आपकी क्या है, डिफरेंट है। क्लियर है। यहां पर देखो अगर, तो यहां पर हमारा लेंथ 50 है, ठीक है, ब्रेड्थ 50 सेंटीमीटर है एंड हाइट भी हमारा 50 सेंटीमीटर है। मतलब length is equals to breadth is equals to height. जब एल, बी और एच तीनों की तीनों हमारी इक्विवेलेंट होगी तो हम कह सकते हैं कि ये जो आपको दिया हुआ है ये फिगर, ये हमारा क्या है, क्यूब है। सिंपल, क्योंकि क्यूब के अंदर लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट हमारी क्या होती है, इक्विवेलेंट होती है। ठीक है, तो ये हमारा क्यूब होगा और ये वाला हमारा क्यूबॉइड होगा फिगर। क्लियर है, कोई दिक्कत? ठीक है, अब यहां पर हमें बताना है कि किसके अंदर आपका मटेरियल कम यूज होगा। अगर हम इस मेजरमेंट का अगर हम क्यूबॉइड बनाते हैं तो यहां पर हमें क्या करना होगा, कितना मटेरियल यूज होगा, तो लेसर अमाउंट ऑफ मटेरियल कहां पर यूज होगा, इसके लिए हमें क्या करना होगा, दोनों में कंपैरिजन करना होगा। कंपैरिजन मींस दोनों के आपको टीएसए निकालने होंगे, है ना। दोनों के हम टीएसए निकालेंगे जब भी तो हम कंपेयर कर पाएंगे कि कौन से बॉक्स के अंदर आपका मटेरियल कम लगेगा। क्लियर है। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, दोनों फिगर्स के हमारे को टीएसए निकालने होंगे। तो दोनों फिगर के हम टीएसए निकालेंगे, टोटल सरफेस एरिया जिसे कहते हैं। टोटल सरफेस एरिया निकालने के बाद में हम पता लगा पाएंगे कि किस बॉक्स के अंदर आपका मटेरियल कम यूज होगा। क्लियर है, कोई दिक्कत? ठीक है, तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो इसका आंसर करते हैं, ये तो मैं आपको मिटा देता हूं यहां पर। ठीक है, चलो आ जाओ। तो आंसर हम करने जा रहे हैं। सबसे पहले गिवन जो भी चीजें हैं वो अपन लिख लेते हैं। ठीक है, तो गिवन हमारे पास में है, गिवन है हमारे पास में length of the cuboidal box, है ना। तो हम लिख लेते हैं यहां पर length of Cuboidal box is equals to कितना है, 60 सेंटीमीटर। ठीक है, हमें क्या निकालना है यहाँ पर, मैंने आपको बताया टी एस ही निकालेंगे टोटल सरफेस एरिया। ठीक है, तो लेंथ ऑफ क्यूबॉइडल बॉक्स हमारा कितना है, 60 सेंटीमीटर। नेक्स्ट ब्रेड्थ लिख लेते हैं हम, तो ब्रेड्थ ऑफ क्यूबॉइडल बॉक्स वो कितना है, देखिए यहाँ पर 40 सेंटीमीटर। ठीक है, और हाइट ये भी गिवन है हमारे को, height of cuboidal box is equals to 50 centimetre. और इस टाइप के जब भी क्वेश्चंस आते हैं फिगर वाले, तो आपको फिगर भी ड्रॉ करना है, ये बात ध्यान रखना। आंसर के अंदर आपको फिगर भी ड्रॉ करना होता है, इसके भी हमारे मार्क्स होते हैं। ठीक है, तो हाइट ऑफ क्यूबॉइडल बॉक्स हमने 50 सेंटीमीटर लिख लिया है। अब हमें क्या निकालना है, टीएसए निकालना है, टोटल सरफेस एरिया निकाल लेते हैं, है ना। तो TSA of cuboidal box is equals to, बताओ क्यूबॉइड का हमारा टीएसए क्या होता है, तो टीएसए का फॉर्मूला होता है, टीएसए ऑफ क्यूबॉइड होता है हमारा 2 मल्टीप्लीकेशन में L B plus B H plus L H या एच एल बोल सकते हो आप। ठीक है, तो यहाँ पर हम क्या करेंगे, एल बी और एच की वैल्यू पुट कर देंगे। जहाँ पर एल है वहाँ पर लेंथ पुट कर देंगे, जहाँ पर बी है वहाँ पर ब्रेड्थ हम पुट कर देंगे, और जहाँ पर एच है मतलब वहाँ पर हाइट हम पुट कर देंगे। तो यहाँ पर हम ये बड़ा वाला ब्रैकेट यूज़ कर लेते हैं, ठीक है, क्योंकि हमें छोटा ब्रैकेट भी लगाना होगा अंदर। तो देखो लेंथ कितनी है, 60 है, मल्टीप्लाई बी कितना है हमारा, 40 है। ठीक है, एल और बी, ये एल बी है लिखा हुआ, तो इनके बीच में मल्टीप्लीकेशन ही तो है, एल इंटू बी, यहाँ पर बी इंटू एच और यहाँ पर एल इंटू एच, और बीच में यहाँ पर प्लस प्लस चल रहा है। ठीक है, तो ये प्लस मैंने लगा दिया। अब देखो बी, बी कितना है यहाँ पर 40, ब्रैकेट में ले लेते हैं, और एच कितना है हमारा 50, मल्टीप्लिकेशन में 50, फिर प्लस, फिर एल एच लिखा हुआ है, L H means 60 multiply H कितना है 50, देन फिर हम क्रॉस कर देते हैं। देखो 2 मल्टीप्लिकेशन में यहाँ पर आएगा हमारा 60 इंटू फोर्टी कितना होता है, तो 60 इंटू फोर्टी होता है सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, सिक्स को इंटू करो फोर से ट्वेंटी फोर एंड दो जीरो लगा दो, सिंपल। प्लस यहाँ पर अब हमें वैसे रिक्वायरमेंट नहीं है इस वाले ब्रैकेट की, ठीक है, बड़े वाले ब्रैकेट की, क्योंकि अब हो जाएगा हमारा सिक्स फोर जा twenty four hundred plus five four जा कर दो, फोर फाइव जा ट्वेंटी एंड डबल जीरो आप लगा दो, सिंपल। सिक्स इंटू फाइव करो थर्टी एंड डबल जीरो लगा दो। चलो अब देखो टू मल्टीप्लिकेशन में two four zero zero twenty and thirty, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर इनको ऐड कर लेते हैं। थर्टी ट्वेंटी फिफ्टी होता है, fifty plus twenty four seventy four होता है, सेवेंटी फोर लिखो और जीरो जीरो लगा दो। ठीक है, आप कर लेना, मैंने ऐसे कैलकुलेट करा, अगर आपको प्रॉब्लम हो रही है तो आप लिख के भी कर सकते हो। अब देखो seventy two into seventy four hundred, और यहाँ पर देखो जब भी आपका एरिया कैलकुलेट होगा तो आपको पता है कि एरिया हमेशा किसमें आता है, यूनिट क्या होती है उसकी, यहाँ पर जैसे सेंटीमीटर यूज हुआ है तो सेंटीमीटर ही आएगा, लेकिन एरिया स्क्वायर के अंदर आता है, ठीक है, और वॉल्यूम हमेशा क्यूब के अंदर आएगी। क्यों? क्योंकि देखो यहाँ पर सेंटीमीटर सेंटीमीटर चल रहा था, 60 था तो 60 सेंटीमीटर, और यहाँ पर 40 था तो 40 सेंटीमीटर। सेंटीमीटर इंटू सेंटीमीटर कितना होता है, सेंटीमीटर स्क्वायर, प्लस फिर प्लस आ गया, फिर यहाँ पर भी सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, फिर यहाँ पर भी सेंटीमीटर स्क्वायर होगा, तो सेंटीमीटर स्क्वायर में ही पूरा आंसर निकलेगा। तो हमेशा ध्यान रखा, इतना ज़्यादा मत करो, आपको ये ध्यान रखना है कि जब भी हम आंसर लिखेंगे, एरिया लिखेंगे, तो स्क्वायर यूनिट के अंदर ही लिखेंगे, स्क्वायर के अंदर लिखेंगे, ठीक है। टू इंटू सेवेंटी फोर कितना होगा बताओ, तो टू इंटू सेवेंटी फोर होता है सात दूनी चौदह, एक सौ चालीस और चार दूनी आठ, ठीक है, तो वन फोर्टी एट और जीरो जीरो, ठीक है। तो ये हो गया हमारा चौदह हज़ार आठ सौ, फोर्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड, और सेंटीमीटर मैंने कहा स्क्वायर में आएगा तो स्क्वायर हमने लगा दिया। बताओ इतने में कोई परेशानी, ठीक है। ये हमने किसका निकाला अभी, क्यूबॉइड का निकाला। किसका निकाला हमने, क्यूबॉइड का निकाला। तो ये पार्ट हुआ है हमारा ए वाला पार्ट, हमने ए पार्ट किया है अभी। अभी हमें बी पार्ट भी करना है, ये ध्यान रखना। हमें कौन सा करना है अभी, बी पार्ट भी करना है। तो बी पार्ट को भी हम अभी कर लेते हैं। तो देखो यहाँ पर बी पार्ट मैं कर सकता हूँ, वैसे तो यहीं कर लेते हैं अपन, एक काम करते हैं, यहाँ पर स्पेस है वैसे तो अपने पास में, ठीक है। तो बी पार्ट अपन यहाँ कर लेते हैं। बी पार्ट के लिए भी मैं क्या करूँगा, गिवन लिखूंगा। गिवन मेरे पास में जो जो भी है हम लिख लेते हैं। यहाँ पर लेंथ दी हुई है, ठीक है, इसकी। अब देखो ये वाला जो बॉक्स लग रहा है हमें, एल बी और एच सभी हमारे सिमिलर है, तो इसका मतलब है कि ये हमारा क्या हुआ, क्यूब हुआ, सिंपल। तो हम क्या करेंगे, इस क्यूब का निकालेंगे। तो लेंथ दे रखी है, एक तरह से क्यूब है, तो हम लिखेंगे यहाँ पर length of cubical box is equals to 50 centimetre, ठीक है, 50 सेंटीमीटर। और ब्रेड्थ ऑफ क्यूबिकल बॉक्स, तो कुल मिलाकर आप लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट मत लिखो, सब मत लिखो। आप क्या करो, यहां पर आपको लेंथ, ब्रेड्थ और हाइट लिखने की जरूरत नहीं, आप एज ऑफ क्यूब लिख लो, एज ऑफ या साइड ऑफ क्यूब, एज मत लिखो, साइड ऑफ क्यूब, ठीक है। आपको बार बार एल बी एच लिखने की जरूरत नहीं होगी, क्योंकि साइड क्या होती है क्यूब की, इक्विवेलेंट होती है। तो एक बार लिख लो बस, side of cubical box is equals to 50 centimetre, simple. चलो हो गया। अब हम निकाल लेते हैं बस T S A of cube, और T S A of cube क्या होगा, सिक्स ए स्क्वायर, यही होता है फॉर्मूला। सिक्स ए की जगह आप साइड भी रख सकते हो, ए मीन्स क्या होगा, यहाँ पर साइड बोलूंगा मैं इसको, है ना, तो सिक्स इंटू साइड स्क्वायर आप बोल सकते हो। तो यहाँ पर हम पुट कर लेते हैं value six into side, side कितनी है हमारे पास में 50, मतलब यहाँ पर ए साइड या ए बोलो, बात एक ही 50 है ना, का स्क्वायर, यहाँ पर स्क्वायर है तो स्क्वायर। देन 60 इंटू फिफ्टी का स्क्वायर कितना होता है, 5 का स्क्वायर कर लो 25 एंड एक जीरो दो जीरो हो जाएगा स्क्वायर के अंदर, तो 2500। 25 इंटू सिक्स कर लो यहाँ पर, पच्चीस छः एक सौ पच्चीस होता है, मतलब 125 एंड ये दो जीरो थे तो दो जीरो आप लगा दो, सिंपल। ये मेरी कैलकुलेशन है, अगर आपको प्रॉब्लम आती है तो आप पूरा प्रॉपर सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। तो 12,500 हमारा सेंटीमीटर था, सेंटीमीटर और स्क्वायर के अंदर आएगा हमेशा एरिया, तो सेंटीमीटर स्क्वायर, क्लियर है। तो ये कितना आ गया हमारा 12,500, पच्चीस छिंग एक सौ पचास, सॉरी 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 सॉरी, यहाँ पर पच्चीस छिंग एक सौ पच्चीस थोड़ी होता है, पच्चीस छिंग एक सौ पचास, जी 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 जी, पच्चीस छिंग एक सौ पचास मतलब 15,000 सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आएगा, ठीक है। अब दोनों को कंपेयर कर पा रहे हो आप, यहाँ पर देखो, यहाँ पर देखो 15,000 है और यहाँ पर हमारे पास में 14,800 है, बिल्कुल नियरेस्ट है दोनों के दोनों। तो इन दोनों में कंपैरिजन कर पा रहे हो, तो इनमें कंपैरिजन हम कर, कर पा रहे हैं कि जो 14,800 है ये कम है 15,000 से, मतलब जो क्यूबिकल बॉक्स था यहाँ पर आपका जो मटेरियल जो यूज़ हो रहा है वो ज़्यादा हो रहा है, है ना, रेदर देन आपका क्यूबॉइडल बॉक्स से। तो यहाँ पर इस वाले बॉक्स में जो ए पार्ट है इसके अंदर आपका मटेरियल कम यूज़ होगा, क्लियर है, क्योंकि टी एस हमारा इसका कम है, तो हम कंपेयर कर पा रहे हैं बिल्कुल। तो हम यहाँ पर लिख सकते हैं hence, hence the cubi, uh, the cuboidal box, the cuboidal box A, A है ना, require the lesser, lesser amount of material, amount of material to make since surface area of box, surface area, total surface area लिख लेना, surface area of box A is less than, less than that of box B, ठीक है। क्यों? क्योंकि भाई surface area of box A जो है वो लेस है किससे, बॉक्स बी से, इसलिए हम कह सकते हैं द क्यूबॉइडिक, क्यूबॉइडल जो बॉक्स ए है वो कम जगह क्या करेगा, कम लेसर अमाउंट ऑफ मटेरियल, मतलब कम मटेरियल का यूज, मतलब कम मटेरियल का यूज होगा वहां पर, किसमें, क्यूबॉइडल बॉक्स के अंदर। क्लियर है? तो हमारे, हमारे को बस ये कंपैरिजन करके दिखाना था यहाँ पर इस क्वेश्चन में, बस सिंपल यही पूछा गया था आपसे, ठीक है। तो उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लीजिएगा जिससे कि अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशन आपको टाइम टू टाइम मिलते रहे। Thank you so much.